वर्षों से बंद पड़ी टिकट विंडो फिर होगी शुरू। बस ऑपरेटर यूनियन के आवेदन के बाद सीएमओ ने ली बस स्टैंड की शुद्ध। खबर शिवपुर से आ रही है। शिवपुर के जिला बनने के बाद शहर की पुरानी अनाज मंडी की जगह नगरपालिका परिषद द्वारा 2 करोड़ 50 लाख रुपए की लागत से पंडित दीनदयाल उपाध्याय एकीकृत बस स्टैंड बनाया गया, जहां बस स्टैंड पर यात्री प्रतीक्षालय के साथ बनाई गई 4 टिकट विंडो का आज तक कोई उपयोग नहीं हुआ। नगरपालिका एवं प्रशासन की अनदेखी के चलते बस स्टैंड अव्यवस्थाओं का अड्डा बन गया, जहां पूरे परिसर में गंदगी फैली है। नियमित बसों से ज्यादा कंडम वाहन खड़े हुए हैं। इतना ही नहीं, बस स्टैंड से ट्रक और प्राइवेट टैक्सियों का संचालन किया जा रहा है। जगह जगह गुमटी व ठेले रखकर लोगों ने अतिक्रमण कर रखा है। नालियां चोक पड़ी हैं, जल निकासी पूरी तरह अवरुद्ध बनी हुई है, पेयजल की कोई सुविधा नहीं है। जहां उक्त समस्याओं को लेकर विगत दिनों बस ऑपरेटर यूनियन द्वारा एक ज्ञापन नगर पालिका सीएमओ सतीश मटसेनिया को भी सौंपा गया, जहां पर बस ऑपरेटर यूनियन की शिकायत के बाद गुरुवार को नगर पालिका सीएमओ ने बस स्टैंड का भ्रमण कर अव्यवस्थाओं का अवलोकन किया। मौके पर उपस्थित नगर पालिका कर्मचारियों को बस स्टैंड में पेयजल, प्रकाश, साफ सफाई व्यवस्था को सुधारे जाने को लेकर दिशा निर्देश भी दिए। साथ ही बस स्टैंड में अनधिकृत रूप से ट्रक, ट्रैक्टर, ऑटो आदि के प्रवेश पर ठेकेदार गांधी दर्शन को बस ऑपरेटरों के साथ सामंजस्य बिठाकर रोक लगाए जाने के निर्देश भी दिए। साथ ही यात्री प्रतीक्षालय और टिकट विंडो को ठीक कराकर पुनः प्रारंभ करने के निर्देश भी नगरपालिका कर्मचारी और बस ऑपरेटरों को दिए गए। जहां सीएमओ के बस स्टैंड भ्रमण के बाद बस स्टैंड पर व्यवस्थाओं के साथ ही बस स्टैंड के कायाकल्प होने की उम्मीद भी नजर आने लगी है। शिवपुर से संवाददाता गोविंद गर्ग की रिपोर्ट।
अभी हाल बस स्टैंड का निरीक्षण किया है, क्या व्यवस्थाएं और अव्यवस्थाएं आपको दिखाई दी और आगे आपके द्वारा व्यवस्थाओं को लेकर क्या कार्रवाई की जाएगी?
यहाँ पर जो बस संचालक हैं उन लोगों के द्वारा आवेदन आया हुआ था 4-5 दिन पहले, तो इसलिए उनसे मैंने कहा था कि मैं आपके यहीं पर आके है ना आपकी समस्याएं प्रैक्टिकली सुनना मतलब पसंद करूँगा। और आज हमारे साथ अध्यक्ष साहब भी थे। आप लोगों की समस्या यही थी कि यहाँ पे एक तो साफ़ सफाई प्रॉपर नहीं हो पा रही है, लाइट भी कम है, अतिक्रमण है, अवैध जो फल वाले हैं, सब्जी वाले हैं, ये लोग यहाँ पे खड़े हो रहे हैं और अन्य दुकानदार भी हैं, उन्होंने पूरे टेंट सेट को घेर रखा है, अपनी सामग्री बेच रहे हैं। और साथ ही साथ यहाँ पे अन्य वाहन आ रहे हैं, जैसे कि ऑटो स्टैंड है, उसकी समस्या को लेकर कंप्लेंट थी। इसके अलावा फिर फोर व्हीलर आ रही है, मालगाड़ी आ रही है छोटी वाली, तो इनके लिए यहाँ पे बस स्टैंड जो समिति बनी है उसमें इस तरह के निर्णय इन बारे में नहीं लिए गए हैं, स्पेशली बाहर से बसों के अलावा जो अन्य वाहन आ रहे हैं। तो उसी पे आज हम लोगों की बात हुई है बैठ के यहाँ पे सभी लोगों से, तो इसमें ये प्रॉमिस किया है कि जो बस स्टैंड समिति की बैठक होगी कलेक्ट्रेट में माननीय कलेक्टर महोदय की अध्यक्षता में। तो उसमें ये सारे जो विषय आपके रखे जाएंगे और आप भी आपके जो जागरूक लोग हैं उसमें आवश्यक रूप से रहें और आपकी समस्या का उस आधार पर हम निराकरण करेंगे।
सर, यहाँ पे सबसे बड़ी जो समस्या है वो एक तो अतिक्रमण और एक टिकट घर की है। अगर वो चालू हो जाता है तो शायद ऐसा माना जा रहा है कि ये बस अतिक्रमण से मुक्त हो सकता है।
बिल्कुल, अतिक्रमण के लिए हमने अभी जो अतिक्रमण दल है, सत्यभानु है, खालिद है, आरआई साहब है, इन तीनों को अवगत करा दिया है और यहाँ से ये 3 दिन की समझाइश देंगे। उसके बाद इनके खिलाफ जुर्माने की कार्रवाई की जाएगी। फिर इनके जो बने हुए हैं जो ठिए, उनको उठाकर हम ट्रेंचिंग ग्राउंड पर रख देंगे। वो उसमें टूट फूट भी होती है तो संबंधित व्यक्ति की जिम्मेदारी होगी। इसीलिए मैं निवेदन करता हूँ नगर पालिका की तरफ से कि बस स्टैंड पर अनऑथराइज रूप से, अनाधिकृत रूप से यहाँ पर आप खड़े ना रहें। आपको खड़े होना है तो नगर पालिका आकर बात करें, अपनी जगह निर्धारित करवाएं, उसके आधार पर ही आप खड़े हो।
सर, ये टिकट घर क्या चालू हो पाएगा या नहीं हो पाएगा?
बिल्कुल चालू हो जाएगा। टिकट घर बना भी अच्छा था लेकिन उसका उपयोग नहीं किया गया है बस संचालकों के द्वारा, इसीलिए वो आज ख़राब कंडीशन में पहुंच चुका है। तो उसको हम मरम्मत करवा के उसमें उनका कहना है बस संचालकों का उसमें पार्टीशन बन जाए तो बिल्कुल पार्टीशन करवा देंगे, जिससे कि वो प्रॉपर रूप से संचालित हो पाए।